हेलो दोस्तो, वेलकम टू माई चैनल ब्रोडकास्ट बॉंप आज से होगी अंग्रेजी की असली शुरुवात जिसमें हम पढ़ेगे अल्फाबेट्स दोस्तों अंग्रेजी एक ऐसी लेंग्वेज है जिसका उपयोग या जिसका इस्तमाल हम आफिस, स्कूल, कॉलेज, आफिसेज और रोजमर्रा की जिन्दगी में यूज होता है और यहे ये लेंग्वेज बहुत उपयोगी है आजकल हर जगा पे अंग्रेजी यूज होती है अंग्रेजी इस वर्ड की सबसे महत्वपुर्ण लेंग्वेज है जिसे पूरी वर्ड में बोला जाता है तो आज हम जानेंगे अल्फाबेट्स अंग्रेजी में हम बहुत सारे ऐसे वर्ड बोलते हैं जिसे हम कहते हैं कॉमन वर्ड्स और कॉमन वर्ड्स में हम बहुत सारे वर्ड ऐसे बोलते हैं के बारे में हिंदी में हमें तो पता ही नहीं होता, बट हम उसे अंग्रेजी में ही उच्चार करते हैं, जैसे के, common words में होता है, pen, pencil, fan, remote, book, bag, television, TV, dress, shoes, sandals, coffee, mobile, camera, charger, good morning, good afternoon, good night, take care, bye, sweet dream, movie, photos, music, videos, chatting, cool, hot, fast, slow, fruit, fruits, running, swimming, study, apple, biscuit, chocolate, sweet dream, bread, milk, tea, sleep, इसे बहुत सारे common words हम रोज मर्रा की जिंदगी में यूज करते हैं, या रोज मर्रा की बोलचाल में यूज करते हैं, लेकिन हमें इसका पता हिंदी में होता ही नहीं, और हम इसे अंग्रेजी में commonly यूज कर देते हैं, इसलिए अंग्रेजी वैसे बहुत simple language है, बस उसके इजी लगने लगेगी, तो चलो जानते हैं सबसे पहले अंग्रेजी alphabets के बारे में, शुरुवात alphabets से ही होती हैं अंग्रेजी की, तो अंग्रेजी में जानते हैं alphabets, आज हम जानेंगे अंग्रेजी वर्ण माला और हिंदी वर्ण माला, अंग्रेजी वर्ण माला किवकि अंग्रिजी में alphabets कितने होते हैं तो हम कहेगे अंग्रिजी में alphabets 26 होते हैं बड़ दोस्तो यह जवाब गलत है क्योंकि अंग्रिजी में alphabets सिर्फ एक होता है जिसे हम कहते हैं वर्न माला 36 जो हम कहते हैं वो होते है असल में letter letters का मतलब क्या आता है? one जो 26 होते है फिर उसके बाद आता है uppercase capital letters बड़े one lowercase small one small letters छोटे one upper case को लिखने का तरीका और lowercase को लिखने का तरीका मैंने आगे की स्लाइड में लिखा है तो टोटल ये हुआ कि वर्न माला में कुल 26 वर्न होते है तो capital letters इस तरह से लिखा जाता है capital letters A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z ये जो लिखने का तरीका है इसे हम कहेगे capital letters और capital letters लिखने का तरीका ऐसे होता है जिसे हम कहेगे बड़े वर्न उसके बाद आता है small letters small letters को कहते हैं छोटे वर्न तो हम इससे लिखने का तरीका इस तरह से है A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z small letters को लिखने का ये तरीका है जैसे हमने slide में लिखा है उसके बाद होता है vowels और consonant स्वर और वेंजनों से बनता है वर्न माला जिसमें there are five vowels मतलब अंग्रिजी में पाच vowels होते हैं A, E, I, O, U अब स्वर होता क्या है कि A, E, I, O, U इसके बिना हम कोई word नहीं बना सकते स्वर हर word में होता ही है इन पाच word के बिना कोई भी अंग्रिजी sentence या कोई भी अंग्रिजी word बनाना ना मुनकिन है इसके बाद जो भी बज़ते हैं 21-21 are consonant consonant वेंजन होते हैं जो होते हैं B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z यह होते हैं consonant उसके बाद आता है हिंदी के स्वर और फेंजन वोड़् स्वर अ अ अ अब यह हिंदी के स्वर है अ आ ये हिंदी के स्वर है जो लगबग 12 है 12 अंगरीजी के स्वर है हिंदी के स्वर है जिसे हम कहते हैं वाविल्स ये हिंदी में यूज होते है उसके बाद जो बचते है वो होते है ये है हिंदी के कंसोनन्ट वेंजन तो इसमें ये हिंदी के कंसोनन्ट जिसे हम हिंदी के वेंजन कहते हैं और ये वेंजन इन सब को आप नोट कर लिजिए क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब भी हम कोई वर्ड बनाते है तो हमें देखो जैसे मैंने क का मतलब लिखा है क को हम कैसे लिखते है क क को कैसे लिखते है तो जब भी हम कोई भी शब्द या कोई भी वर्ड हम अंग्रेजी में बनाएगे तो हमें यह याद होना चाहे कि उसको हम कैसे लिखते है तो लिखने का तरीका यह है तो आप इसे नोट कीजिए और इसकी प्रैक्टिस कीजिए आपको ज़रूर फायदा होगा इसके बाद मैं ले क्या होगा इसकी बाराखड़ी के कैसे कैसे काम करता है या फिर हम इसके बार खड़ी में कैसे देखेगे कैसे वर्ड बनेगा अंग्रेजी में जानेगे कि इसके बाद बार खड़ी कैसी पड़ेगे कैसी बार खड़ी के बारे में जानेगे तो इस वीडियो में इतना ही thanks for watching my videos अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो मेरे निव वीडियो जब भी मैं अपलोड करू तो आपको मिल जाना चाहिए थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियोज